नमस्कार, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Start Investment में। और आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को चार ऐसे स्टॉक्स के बारे में बताने वाला हूं जिन्होंने कि अपने शेयरहोल्डर को इवन थाउजेंड टाइम्स उनके पैसों को बना के दे दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को यकीन नहीं हो रहा होगा, हज़ार गुना अपने शेयरहोल्डर के पैसों को बना देना कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है। वीडियो में आप लोग बने रहिएगा, ऐसे ही चार स्टॉक्स में आप लोगों को बताने वाला हूं जिन्होंने कि multibagger रिटर्न्स दिए हैं और 2026 तक शेयरहोल्डर के पास, जिनके पास ये शेयर रहेंगे वो लखपति करोड़पति आराम से बन जाएंगे। इतने मल्टीपल टाइम्स इन्होंने रिटर्न्स दिए हैं। इवन इसमें से कुछ कंपनियां डेट फ्री भी हैं और एक डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो बन जाता है जो भी शेयरहोल्डर और जो भी इन्वेस्टर इन चार कंपनियों के अपने स्टॉक्स में रखते हैं, अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहली कंपनी यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, इस कंपनी ने पिछले 10 सालों में 12,271% के रिटर्न दिए हैं। अब 12,271% का मतलब ये होता है कि कंपनी ने 122 टाइम्स कर दिया है अपने शेयरहोल्डर के पैसों को, जो कि बहुत बड़ी बात है। इस कंपनी का रेवेन्यू अगर देखा जाए तो हर साल कंपनी रेवेन्यू जो है इंक्रीज़ हो रहा है और 2021 में कंपनी का रेवेन्यू चार हज़ार तीन सौ उनसठ करोड़ रुपए का रहा। कंपनी का प्रॉफिट देखेंगे तो हर साल कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज़ होता रहा और 2019 से लेकर 2020 में तो जैसे इस कंपनी ने एक छलांग सी लगाई हो, 2021 में देखा जाए तो 775 करोड़ रुपए का यहाँ पे नेट प्रॉफिट कंपनी का बन के आया है। इस कंपनी का नाम मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा दीपक नाइट्राइट लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, केमिकल सेक्टर का एक उभरता हुआ सितारा है जिसने कि पिछले 10 सालों में अपने शेयरहोल्डर को लखपति करोड़पति बना दिया है और आने वाले समय में ये कंपनी एक multibagger साबित हो सकती है। इस कंपनी के कुछ प्रोडक्ट बताना चाहूँगा। Bulk and commodity chemicals manufacturing करती है, fine and speciality chemicals manufacture करती है, साथ ही साथ फार्मास्यूटिकल इंटरमीडिएट्स भी ये कंपनी बनाती है और इसके कुछ न्यू लॉन्च भी हैं, जैसे कि एग्रोकेमिकल सेक्टर में, फार्मास्यूटिकल में भी कुछ इसने न्यू लॉन्चेस किए हैं और वुड प्रिजर्वेटिव्स भी ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। तो कंपनी एक ज़बरदस्त पोर्टफोलियो है कंपनी का अपने आप में केमिकल सेक्टर में, और केमिकल सेक्टर की दिग्गज कंपनियों में इस कंपनी को गिना जाता है। इसके कुछ क्लाइंट बताना चाहूँगा, गुड ईयर इंडिया जो कि इतनी बड़ी कंपनी है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे इसकी ग्लोबल प्रोजेंस प्रेजेंस का मैप देखेंगे तो पूरे वर्ल्ड में ये कंपनी अपने प्रोडक्ट को सेल कर रही है और साथ ही साथ रिलायंस इंडस्ट्रीज़ जैसे दिग्गज को भी अपने प्रोडक्ट दे रही है और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड इसकी कस्टमर है। यहाँ पे देखेंगे डॉटिकॉन है, साथ ही साथ P and G, Indian Oil, ये इसके कस्टमर्स हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी दीपक नाइट्राइट लिमिटेड। यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो कंपनी ने पिछले 10 सालों के दौरान तेरह हज़ार पैंतालीस प्रतिशत के रिटर्न दिए हैं अपने शेयर होल्डर को। तो कंपनी एक बहुत बड़ी multibagger कंपनी है और मैं ये मानता हूँ कि केमिकल सेक्टर में अगर आप लोग कोई स्टॉक सर्च कर रहे हो तो एक बार दीपक नाइट्राइट को ज़रूर सर्च करना चाहिए, जिसने कि अपने शेयर होल्डर को लखपति करोड़पति बना दिया है। आगे बढ़ते हैं, दूसरी कंपनी आप लोगों को बताना चाहूँगा जिसने कि पिछले 10 सालों के दौरान 926% के रिटर्न दिए हैं। अगर कंपनी का रेवेन्यू देखा जाए तो कंपनी का रेवेन्यू ही इतना जनरेट होता है जितनी कि छोटी कंपनियों का मार्केट कैपिटलाइजेशन ही नहीं है। आप लोग सोच सकते हैं यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू 2021 में 21,712 करोड़ रुपए का जनरेट हुआ और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी हर साल इंक्रीज होता रहता है। नेट प्रॉफिट देखें यहाँ पे कंपनी का, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट 2021 में 3,178 करोड़ रुपए का बना। और साथ ही साथ इस कंपनी का नाम बताना चाहूँगा एशियन पेंट्स। जी हाँ दोस्तों, इसके प्रोडक्ट देख लीजिए। अगर आप लोगों को कलर्स एंड टेक्सचर्स में देखना है, साथ ही साथ इंटीरियर पेंट्स, एक्सटीरियर, वाटर प्रूफिंग के लिए, वुड मेटल्स के लिए एडहेसिव चाहिए, एशियन पेंट जैसी कंपनी पेंट मार्केट में जिसने एक अपना पूरा का पूरा जो है मार्केट को कब्जे में कर रखा है, इतना बड़ा ये मार्केट है, वहाँ पे आप लोग इसके पेंट्स देखेंगे, इसकी नेटवर्क देखेंगे तो बहुत बड़ा इसका नेटवर्क है, बहुत अच्छे अच्छे इसके ब्रांड्स हैं और चीप प्राइस पे मार्केट में अवेलेबल है। तो एशियन पेंट्स लिमिटेड अगेन एक multibagger शेयर जो कि तीन हज़ार रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछले 15 से 20 साल के दौरान कंपनी ने सत्ताईस हज़ार नौ सौ छप्पन प्रतिशत के रिटर्न अपने शेयर होल्डर के लिए बना के दिए हैं। Again high R O E, high R O C वाला ये शेयर है, ऑलमोस्ट डेट फ्री ये शेयर है। और एशियन पेंट्स लिमिटेड के रिटर्न्स आप लोग देखेंगे और इसका ग्राफ देखेंगे तो आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। इस तरह के शेयर हर किसी के पोर्टफोलियो में मुझे लगता है रहने चाहिए। नेक्स्ट कंपनी की बात कर देता हूँ, थर्ड स्टॉक है जिसने कि पिछले 10 सालों के दौरान 2033% के रिटर्न अपने शेयर होल्डर के लिए बना के दिए हैं। कंपनी का रेवेन्यू देखा जाए तो 2021 में दस हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए का रहा। साथ ही साथ नेट प्रॉफिट कंपनी का देखा जाए तो कंपनी का नेट प्रॉफिट 1044 करोड़ रुपए का रहा 2021 में। और कंपनी का नाम है हेवल्स इंडिया लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, एक Fast moving electrical goods वाली ये कंपनी है। कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग जैसे फ़ैन है, हैवी ड्यूटी फैंस हुए, प्रोफेशनल लाइटिंग हुई, cables, motors, switch gear, power quality solutions और सोलर सॉल्यूशन में भी ये कंपनी अपने प्रोडक्ट प्रोवाइड करती है। साथ ही साथ अगर कंज्यूमर में देखा जाए तो fans, lighting, appliances, switch, switch gear, water heater, flexible cables, air cooler, pump, personal grooming, water purifier, solar. तो कंपनी जो है एक पूरे के पूरे इंडस्ट्री में छाई हुई है हैवेल्स इंडिया लिमिटेड। आप लोगों को मार्केट में इसके प्रोडक्ट इजीली मिल जाएंगे, आप लोगों ने खुद घर में भी यूज़ किए होंगे। अगेन ये एक multibagger शेयर है जिसने कि अपने शेयरहोल्डर के लिए बहुत बड़े-बड़े पैसे जनरेट करके दिए हैं, इतने पैसे बना दिए हैं कि आगे आने वाली एक दो पीढ़ियाँ आराम से बैठ के खा सकती हैं। मैं कहता हूँ 2026 तक जो भी इन शेयर्स को होल्ड करेगा वो करोड़पति आराम से बन जाएगा, लेकिन उसी अमाउंट में आप लोगों को उसी क्वांटिटी में शेयर्स भी लेने होंगे। और ये ऐसे शेयर हैं जहाँ पे कि आंख बंद करके आप लोग शेयर्स को बाय कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे हैवेल्स इंडिया लिमिटेड एक हज़ार चार सौ उनतीस रुपये का ये शेयर, और पिछले 20 सालों के दौरान इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर को पिचहत्तर हज़ार पाँच सौ चौंतीस प्रतिशत के रिटर्न जनरेट करके दिए हैं। अब ये कोई छोटा-मोटा रिटर्न नहीं होता है, पिचहत्तर हज़ार पाँच सौ चौंतीस प्रतिशत के रिटर्न बहुत बड़ी बात होती है हैवेल्स इंडिया लिमिटेड। चलिए अब जो लास्ट multibagger शेयर है, ये ऐसा multibagger शेयर है जो कि मैं मानता हूँ हर किसी के पोर्टफोलियो में होना चाहिए, भले ही एक शेयर हो लेकिन होना चाहिए। यहाँ पे देखेंगे इस कंपनी ने पिछले 10 सालों में बारह हज़ार दो सौ पचपन प्रतिशत के रिटर्न जनरेट किए हैं, बहुत बड़ी ये बात है। कंपनी का यहाँ पे हम लोग रेवेन्यू देखेंगे अगर, तो कंपनी का रेवेन्यू 2021 में छब्बीस हज़ार छः सौ अड़सठ करोड़ रुपए का बना था, लेकिन नेट प्रॉफिट कंपनी का थोड़ा सा यहाँ पे डिक्रीज़ हुआ और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था 4,419 करोड़ रुपए का रहा, जो कि डिक्रीज़ हुआ था प्रीवियस ईयर 2020 से। यहाँ पे देख लीजिए कंपनी का नाम है बजाज फाइनेंस लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कौन इस कंपनी के बारे में नहीं जानता है। ये कंपनी करती क्या है? ये company retail, SME, commercial customers को चाहे अर्बन हो चाहे रूरल हो, लोन प्रोवाइड करती है डाइवर्सिफाइड फील्ड्स में। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ कंपनी जो है पब्लिक और कॉरपोरेट डिपॉजिट्स भी एक्सेप्ट करती है और कंपनी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, लोन प्रोवाइड कर रही है और कंपनी अपने शीर्ष मुकाम पे पहुंच चुकी है। बजाज फाइनेंस लिमिटेड अकेला ये एक ऐसा शेयर है जो मुझे लगता है शेयर मार्केट में कि अगर आप लोग एक इन्वेस्टर हैं तो बजाज फाइनेंस के शेयर को एटलीस्ट वॉच लिस्ट में आप लोगों ने ज़रूर डाला होगा। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या बजाज फाइनेंस लिमिटेड आपकी वॉच लिस्ट में है या नहीं है। कंपनी क्या करती है, लार्जेस्ट है ये इंडिया में। जी हाँ दोस्तों, लार्जेस्ट एनबीएफसी है, बहुत बड़ी बात है। इस पे सोच लीजिए कितनी बड़ी ये बात है। तो बजाज फाइनेंस लिमिटेड ने सोच लीजिए कितने रिटर्न्स दिए हैं, जो मैंने आप लोगों को बताया था सात हज़ार पाँच सौ बीस रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा था। ये डिप देख सकते हैं आप, कोरोना काल की डिप और उसके बाद जो छलांग इस शेयर ने लगाई है, हमेशा की तरह जितना नीचे गिरता है उतना ही ऊपर ये शेयर भागता है। एक लाख तीस हज़ार छः सौ बयानवे प्रतिशत के रिटर्न कंपनी ने दिए हैं। और पिछले 20 सालों के दौरान आप लोग, मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा एक हज़ार तीन सौ छः, जी हाँ दोस्तों, मतलब थर्टीन हंड्रेड एंड सिक्स टाइम्स अपने शेयर होल्डर के पैसों को बना के कितना मल्टीपल टाइम्स कर दिया है, आप लोग सोच सकते हैं। किसी ने, किसी इन्वेस्टर ने एक छोटा सा अमाउंट भी 20 साल पहले यहाँ पे इन्वेस्ट किया होता तो आज की डेट में वो करोड़पति अरबपति होता। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये चार शेयर ऐसे हैं जो कि आप लोगों के पोर्टफोलियो में मुझे लगता है कि होने ही होने चाहिए, मस्ट बाय शेयर्स हैं। अगर आप लोगों को शेयर मार्केट में कुछ सीखना है तो इन शेयर्स को एनालिसिस करके ज़रूर सीखना चाहिए। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आज का ये वीडियो। आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।